क्या ये paintings forty six point five million dollars का है? मजाक ना करो यार, इससे अच्छा तो मेरा पड़ोस का बच्चा कर लेता है।
थंबनेल देख के आपको शायद यही थॉट आया रहेगा, मुझे भी सेम थॉट्स आए। तो मैंने क्या किया, मैंने यूट्यूब पे सर्च किया, या तो काफ़ी टेक्निकल या तो काफ़ी फालतू। तो हमने इस टॉपिक पे रिसर्च किया।
वेल, हम क्लिक बेट नहीं करना चाहते और इसका इंफॉर्मेशन लास्ट में जाके नहीं बताना चाहते क्योंकि आपका भी टाइम वेस्ट होगा। सिंपल सा रीज़न ये है कि डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम। आप गूगल करेंगे तो भी इसका आंसर पता चल जाएगा। तो हमारा वीडियो क्यों देखें?
हम इस वीडियो में तीन रीजंस बताए हैं और इसे सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की है जो एक बारह साल के बच्चे को भी आसानी से समझ आए।
हेलो दोस्तों,
आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Geoal Talks, मैं हूं Alex.
एंड मैं हूं George. ये जो वियर्ड आर्ट्स होते हैं इन्हें modern art कहते हैं। पहले हमें यह जानना होगा modern art क्या होता है,
जो artistic painting अठारह सौ साठ से लेकर उन्नीस सौ सत्तर तक किए गए उन्हें modern art कहते हैं। लेकिन आज के ज़माने में जो artistic painting बनते हैं उन्हें contemporary art या post modern art कहते हैं।
लेकिन ये art फॉर्म बना ही क्यों है? आई I mean mean, ये इतना अपीलिंग भी नहीं है। दुनिया में कितना अच्छे अच्छे से art फॉर्म है, स्केचिंग, पेंटिंग, ये अच्छा है, पर इसका प्राइस इतना महंगा क्यों है?
पहले हमें इसका हिस्ट्री जानना होगा।
पहले के ज़माने में आर्टिस्ट के स्किल्स को पोर्ट्रेट्स और सीनरी को एज it is बनाने में हेल्प होता था, पर जैसे जैसे वक्त बीतते गया और टेक्नोलॉजी डेवलप होने लगा, कैमरा आ गया जो एक काम एक सेकंड में कर देता है, तो आर्टिस्ट का डिमांड कम होने लगा।
आर्टिस्ट को कैमरा से हट के एक चीज़ करना था जो कैमरा कभी ना कर पाए, वो है modern art.
लोग आर्टिस्ट की इमेजिनेशन और art की तरफ खींचे चले आने लगे और art की डिमांड वापस पहले जैसे होने लगा।
इसके तीन रीजंस है।
Reason number three, many people get their eyes on one painting.
चाहे एक आर्टिस्ट ने उसे किस एंगल से भी बनाया हो, लेकिन अगर वो देखने वाले को समझ आए, उसकी आंखों से खूबसूरत लगे और उसे देखते ही उसका मन शांत हो जाए, ऐसे paintings को खरीदता है। पर अगर उसके ऊपर सभी का आँख पड़ जाए तो उसका डिमांड ज़्यादा हो जाएगा और पेंटिंग सिर्फ एक, और इस पेंटिंग का भाव बढ़ जाता है जो सिर्फ रिच अफोर्ड कर सकते हैं।
Reason number two, painters reputation.
पेंटर्स की रेपुटेशन भी ज़रूरी है। pablo picasso का पेंटिंग सबसे अटके और अजीब होते हैं। लोगों को वो पेंटिंग पसंद आने लगा और उनका paintings लिमिटेड है, सो वापस डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम। जो बड़े बड़े पेंटर्स हैं उन्हें सब लोग जानते हैं, उनका paintings भी लिमिटेड होता है, सो रिच पीपल ज़्यादा पे करते हैं वो paintings को लेने के लिए। Reason number one, art collectors.
Painting subjective होते हैं, यानी मुझे एक पेंटिंग अगर अच्छा लगेगा तो ज़रूरी नहीं है कि आपको भी वो पेंटिंग अच्छा लगे। तो अगर किसी को वो पेंटिंग पसंद भी ना आए और अगर ये art कलेक्टर उसे समझ सकते हैं और उसे देखे उसे खुशी मिलती है तो वह इस पेंटिंग को हाई प्राइस में भी खरीदेगा, क्योंकि अगर वो कम प्राइस में खरीदेंगे तो उनको सोसाइटी में वो स्टेटस नहीं मिलेगा।
यही मेन पॉइंट हो सकता है जो एक पेंटिंग को एक्सपेंसिव बना सकता है, और बहुत सारे पॉइंट्स हो सकते हैं, पर वो सारे पॉइंट एक तीन पॉइंट पे फॉल करेंगे।
I don't know यार, अगर ये कंटेंट हमारे चैनल के जर्नल में फॉल करता है, बट स्टिल हमें ये बनाने में मज़ा आया।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक का बटन दबा दो।
हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए।